कल शिवरात्रि है तो शंकर जी को प्रसन्न करना है। शंकर जी का एक नाम है आशुतोष। आशु माने जल्दी और तोष माने प्रसन्न होने वाले, जल्दी प्रसन्न होने वाले। यहां तक कि उनको भोले कहते हैं लोग। जैसे छोटे बच्चे को लोग कहते हैं ना, भोला भाला है। शंकर तो भगवान है, भगवान भी कहीं भोला होता है, वो तो सर्वज्ञ होता है, सर्वशक्तिमान होता है। ऐसे ही तो एक बार की कथा है, एक राक्षस ने जिसकी आसक्ति भवानी के प्रति हो गई थी, पार्वती के प्रति, लेकिन पार्वती को उठा के ले जाए ये शक्ति उसमें नहीं थी। तो उसने चालाकी की कि भगवान शंकर की भक्ति करे और जब वो कहेंगे वरदान मांगो तो फिर अपना काम बन जाएगा। तो क्या वरदान मांगेगा कि अपनी श्रीमती को दे दो हमको, और वो क्या दे देंगे ऐसे? नहीं, और तरीके से। अस्तु, उसने बड़ी साधना की, बड़ी तपस्या की, तो भगवान शंकर प्रकट हो गए। तो भक्ति से भगवान तो प्रकट होते ही हैं। वो ब्रह्मा हो, शंकर हो, विष्णु हो, कृष्ण हो, राम हो, कोई हो, उनको कोई रसगुल्ला नहीं चाहिए, वो कोई संसार नहीं चाहिए, वो तो प्रेम से प्रकट हो ही भगवाना। तो भगवान शंकर ने कहा वर मांगो। उसने कहा कि मैं जिसके सिर पर हाथ रखूं वो भस्म हो जाए। हमारा एक दुश्मन है, इसलिए मैं वर मांग रहा हूं। भगवान शंकर ने उस समय को ध्यान नहीं दिया। उनने कहा ठीक है, हो जाएगा, जा।
अब उसने शंकर शंकर जी को खदेड़ लिया कि इनको भस्म कर दूं तो पार्वती मिल जाए। अब शंकर जी वर दे चुके थे, वो भागे, वो भागते गए, वो खदेड़ता गया। आखिर में भगवान के पास गए, श्री कृष्ण के पास। उनने कहा अरे काहे को हाँफ रहे हो भाई, भाग रहे हो, बात क्या है? ये कौन है जो खदेड़ रहा है? अरे रुको रुको भाई, मुकदमा तो सुन लूं। तो शंकर जी ने बता दिया कि ऐसे इसने तपस्या की तो मैंने वर दे दिया था, अभी तो मेरे ही पीछे पड़ गया। श्री कृष्ण ने कहा बस यही बात है। क्यों रे यही बात है? राक्षस से पूछा। उसने कहा हाँ हाँ, इन्होंने वर दिया तो मैंने कहा मैं देखूं कि वर सही है कि गलत है। अरे तो इसके लिए काहे के लिए तू खदेड़ रहा है, अपने ही सिर पे हाथ धर के देख ले। उनने कहा हाँ ये तो मैं भूल ही गया था, अपने सिर पर हाथ रखा, भस्म हो गए। <laughs> शंकर जी की जान बची। तो ऐसे प्रकरण को देखकर लोगों ने कह दिया आशुतोष हैं, आ बिल्ल पत्र डाल दो, बेल का पत्ता, और खाली पानी। आप लोगों ने देखा होगा शंकर जी के लिंग के ऊपर घड़ा ऐसे बांध देते हैं, उसमें एक छेद कर देते हैं तो पानी गिरता रहता है दिन भर। शंकर जी खुश हो जाएंगे। जलधारा प्रिया शिवा, उनके सिर से भी गंगा जी बहती रहती हैं हमेशा। लेकिन ये सब बात ऐसे ही कहने सुनने की है, वो चाहे शंकर जी हो, चाहे राम जी हो, चाहे श्याम जी हो, बिना पूर्ण शरणागति और भक्ति के कोई कृपा करने वाला नहीं है।
भागवत में श्री कृष्ण के भक्तों में श्रेष्ठ कौन है, ये प्रश्न किया परीक्षित ने। तो उन्होंने कहा, निम्नगायाम यथा गंगा देवानाम अच्युतो यथा वैष्णवानाम यथा शंभु पुराणानामिदम तथा। नदियों में सर्वश्रेष्ठ गंगा जी और उपास्य देवताओं में सर्वश्रेष्ठ भगवान श्री कृष्ण और श्री कृष्ण के भक्तों में सर्वश्रेष्ठ शंकर जी। तो शंकर जी भक्तों में सर्वश्रेष्ठ हैं, उनकी शिवरात्रि है, इसलिए उन्हीं की उपासना करना चाहिए।
राधे।